साथियों, खेल में आगे बढ़ने के लिए किसी भी खिलाड़ी के लिए सबसे जरूरी होता है अपनी फिटनेस को मेंटेन रखना। आप फिट होंगे तभी सुपरहिट होंगे। और फिटनेस तो जितनी खेल के ही मैदान में जरूरी होती है, उतनी ही जिंदगी के मैदान में भी जरूरी होती है। इसलिए आज खेलो india के साथ-साथ देश के लिए फिट india भी एक बड़ा मिशन है। हमारी फिटनेस में बहुत बड़ी भूमिका हमारे खानपान की, हमारे पोषण की भी होती है। इसलिए मैं आप सबसे एक ऐसे अभियान की चर्चा भी करना चाहता हूं जिसकी शुरुआत तो भारत ने की, लेकिन अब वो एक ग्लोबल कैंपेन बन गया है। आपने सुना होगा, भारत के प्रस्ताव पर यूनाइटेड नेशंस यूएन वर्ष 2023 को इंटरनेशनल मिलेट ईयर के तौर पर मना रहा है। और राजस्थान तो मिलेट्स यानी मोटे अनाजों की एक बेहद समृद्ध परंपरा का घर है और अब देशव्यापी उसकी पहचान बने, इसलिए ये मोटे अनाज को श्री अन्न इस नाम से लोग जाने, ये बहुत आवश्यक है। इस बार बजट में भी इस बात का उल्लेख किया गया है। ये सुपर फूड है, ये श्री अन्न है और इसलिए राजस्थान का श्री अन्न बाजरा, श्री अन्न ज्वार, ऐसे अनेक मोटे अनाज ये श्री अन्न के नाम के साथ अब जुड़ गए हैं, उसकी पहचान है। और ये कौन नहीं जानता जो राजस्थान को जानता है, ये हमारे राजस्थान का बाजरे का खिचड़ा और चूरमा क्या कोई भूल सकता है क्या? मेरा आप सभी युवाओं से विशेष आह्वान होगा, आप अपने खाने में श्री अन्न, श्री अन्न यानी कि मोटे अनाजों को तो शामिल करें। इतना ही नहीं, स्कूल, कॉलेज, युवा पीढ़ी में खुद ही उसके ब्रांड एम्बेसडर बन करके लग पड़िए।